हेलो बच्चों, आज हमारा question है, arrange the fallen fraction in assigning order, हमें इस fraction किसमें करना, assigning order, assigning order हमारा क्या होता है, increasing order, मतलब बढ़ते हो यह करम में, छोटे से बड़े की और, जैसे हम कहा सकते 3, 3 से बड़ा क्या 5 है, 5 से बड़ा 7 है, 7 से बड़ा 10 है, यह हमारा होगे increasing order, यह हम कहा सकते assigning order, पहले फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे, मन लगाता है हमारी order हमारा क्या होगे, increase हो रहा है, लेकिन यहां हमारा fraction में है, 7 upon 9 है, 1 upon 9 है, 4 upon 9 है, और 5 upon 9 है, लेकिन एक चीज़ आप देख रहेंगे, जो हमारे denominator हो, same है, denominator हमारा क्या है, same है, अगर हमारा denominator पूर fraction के ख्यात क्या होता है, same होता, तो हमें देखना होता है, कि numerator सब्चे छोटा कून सा है, यह कब होता है, जब हमारे denominator क्या होंगे, same होगे, जैसे यहां 9 है, यहां भी 9 है, यहां भी 9 है, तो आप देखेंगा, numerator सब्चे छोटा कून सा है, तो हमारा सब्चे छोटा numerator है, 1, त कब होगा जब हमारे denominator same होंगे तो हमें देखना है numerator जिसका सब्चे छोटा होगा वह हमारा सब्चे छोटा नम्मर हो जाएगा अब यहां देखो 2 upon 5 है 2 upon 7 है 2 upon 3 है और 2 upon 9 यहां तो उल्टा होगया हमारा क्या होगया हमारा numerator same होगया अब हमारे इस case में क्या होगया numerator same होगया जब हमने का denominator same है तो हमारे जो numerator सब्चे छोटा होगा वही सब्चे छोटा होगा लेकिन जब numerator क्या उल्टा है बई numerator क्या हो गए same हो गया तो देखेंगे जिसका denominator greater होगा जिसका denominator सबसे बड़ा होगा वो ही हमारा क्या हो जाएगा सबसे छोटा हो जाएगा तो 2 upon 9 इसमें क्या सबसे छोटा नमबर है फिर हमारा कितना है 2 upon 7 फिर 2 upon 5 और सबसे बड़ा नमबर इसमें 2 upon 3 हो जाएगा, यह आपको ध्यान रखना, जब तो denominator सेम हो, तो सब्चे छोटे वाला numerator ही सब्चे छोटे होता, लेकिन अगर numerator ही सेम हो गया, तो सब्चे बड़ा वाला denominator सब्चे छोटे हो जाता है, ओके, अब हमारा है, ओके, अब है, 2 upon 11, 8 upon 11, 7 upon 22, और 3 upon 22, अब यह denominator सेम है यह सेम है, अलग-अलग है, तो जब हमारे denominator सेम न ह js branch हो, तो सब्चे पहले हमें इनके denominator को क्या करना, सेम करना है, अब सेम करने, लेम क्या करेंगे, 11, 11, 22, 33 का क्याक्या लेंगे, जेको 2 से जाएगा, ये दे 11 ऐसी रहेगा, 11 ऐसी रहेगा, 11 2 ये क्या होता, 22 ये 33 ऐसी रह अब 3 से देंगे 11 ऐसी रहेगा यह भी 11 ऐसी रहेगा यह 3 बंज थरी और थरी बंज थरी एलेवन आ गई यह भी 11 से देंगे 111 देखो 236 गतना होता 66 इस अब हमारा सब कर दिया 66 कर दिया पहले हमारा 2 अपोन 11 है तो 11 की टेबल बोले जाए 66 तक कितने टाइम जाएगी 6 multiply करना है इस 2 को जो numerator में तो हमारा पहला बन जाएगा 12 अपोन 66 बन जाएगा दूसरे के मारे टी नुमिटर आप सेम करहेगा कितना करहेगा 66 करहेगा यहाँ में 11 है,11 की टेबल बोलेंगे तो 6 टाइम जाएगा, लेकर नुमिनिटर मारे कितना एट है तो यहाँ जाएगा इन्टू एट, शिक्स एट जा फुर्टी एट अपॉन कितना हो जाएगा, शिक्स्टी सिक्स, ओके, इसका ट्यूमिटर में हमाला सेम है, सब कामने सेम कर रखा, ट्वंटी टू की टेबल, शिक्टी सिक तक बोलेंगे, तो थिरी टाइम जाती है, इन्टू सेवन, कितना हो ज अब एक ची देखो आपका, कितना आरा हमारा, ट्वów अपॉन 66 आरा, फोर्टी एट अपॉन 66 आरा, ट्वंटी वन अपॉन 66 आरा, और 6 अपॉन 66, आप डिनस निम्टूमिटर सेम हो गया, जब हमारे डिनस निम्टीर सेम होंगे, तो सब जे छोटे निम्हूमिटर ही सब ज 96 सबसे छोटा होगा, फिर कितना 12 basin 66 हो जाएगा, फिर हमारा 21 basin 66 हो जाएगा वो सब दकर बचllo 48 okay लेकिन वारी तो नम्मर्स में थे, अब हमारे दे देखना did six upon cit ml枝 कोँझे नम्मर पर लास्ट है कह तो लास्ट हमारा कितना थी reality अपॉन थर्टी थरी इसमें सब्चेट छोठा नंबर हें फिर अमारा क्या 12 hack तो टो अन सिक्टीं के लिए रॉन था Ein तो यह हमारा क्या हो का होNISक है झाल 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 झाल